नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज बाजार में आपने अच्छी खासी गिरावट देखी होगी और इस गिरावट के कारण बहुत सारे कमेंट्स क्वेश्चंस मेरे पास आए कि सर क्या बाजार में अब मंदी की शुरुआत हो चुकी है, जिस प्रकार रिसेशन की बातें की जा रही हैं अमेरिका यूरोप में, क्या हमारा भारतीय बाजार भी गिर जाएगा, क्या हमारे देश में भी मंदी आएगी? इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स क्वेश्चंस मेरे पास आए थे। देखो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया की जो कहानी है वो बिल्कुल डिफरेंट है और कई बार अपडेट के माध्यम से मैं आपको बताता रहता हूं कि इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है वो कितनी मजबूत है। यानी कि आप जानते हैं कि हमारी इकोनॉमिक्स कितनी मजबूत है। आरबीआई का डाटा मैं समय समय पर आपके लिए लगाता हूं, आईएमएफ की रिपोर्ट समय समय पर अपडेट करता रहता हूं कि आईएमएफ, आरबीआई बहुत बड़ी बड़ी संस्थानें अपने देश यानी भारत को बहुत मजबूत स्थिति में देख रही हैं। इसीलिए आपको रिसेशन से घबराने की जरूरत नहीं है, मंदी से कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आज की गिरावट मात्र एक ट्रेडिंग गिरावट थी, यानी आप जानते हैं कि सिर्फ खेल खेला गया है एफआई के द्वारा। जी हां दोस्तों, एफआई के द्वारा ये खेल खेला गया है। उनके पास तो माल बचा ही नहीं है, इंडेक्स फ्यूचर भी इस समय उनके पास कुछ नहीं है, कैश में भी वो बिल्कुल साहब खत्म हो चुके हैं, बहुत मामूली सा उनके पास कैश में अगर स्टॉक होगा। मजबूती देखिए साहब, डीआईएस लगातार अपने भारतीय बाजारों पर बुलिश है, रिटेलर साहब पार्टिसिपेट लगातार कर रहे हैं। अब ऐसी आपकी जो आशा निकल के सामने आ रही है, यानी कि उम्मीद निकल के आ रही है कि डीआईएस क्यों खरीद रहे हैं, जरूर उनको कोई भनक होगी। रिटेल हमारा साहब जबरदस्त तरीके से पार्टिसिपेट कर रहा है, गिरावट से घबरा नहीं रहा। तो ऐसी स्थिति में आपको विचलित या घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई मंदी वंदी नहीं आने वाली। मैंने एक आज अपडेट भी लगाया था कि कुछ एक बड़ी संस्थान है, उसने साहब बताया भी है कि जो अमेरिका में मंदी की बातें हो रही हैं ये साहब उसका कोई औचित्य नहीं बैठता। वो अपडेट भी आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो बाजार में गिरावट दोस्तों चलती रहती है। आज एक्सपायरी थी, इस वजह से भी बाजार में बहुत ज्यादा गिरावट हुई और एफआईआई का इंडेक्स फ्यूचर ये बात को संकेत दे रहा था कि इन्होंने कल परसों दबा के पुट बाय करी हुई थी, इस वजह से इन्होंने बाजार को गिराया। पुट कॉल एडजस्टमेंट था आज के बाजार में। बाकी बाजार आपको आने वाले समय में अच्छी ऊंचाइयों को छूता हुआ नजर आएगा, क्योंकि बजट रैली की शुरुआत भी दोस्तों होने वाली है, शायद वो आपको कल से यानी फ्राइडे से होती हुई दिखाई दे। तो मंदी की साहब जो अटकलें हैं उनसे रहना है आपको, दूर करना है निवेश भरपूर, अच्छी अच्छी कंपनियों का सिलेक्शन करिए, मेटल सीमेंट जैसे स्टॉक सेक्टर में आप जाइए, क्योंकि रैली होगी तो यहां पर बहुत तेज और बहुत बड़ी होगी। मंदी की संभावनाएं अपने देश में भारत में बहुत कम है। इस चीज को आपको अच्छी तरह समझना है। बहुत अच्छी इकोनॉमिक कंडीशन है दोस्तों हमारे देश की। क्रूड गिर रहा है, सबसे बड़ा फायदा है हमें यहाँ से होगा। क्रूड अगर ऊपर होता हालांकि फिर हम मानते कि इन्फ्लेशन बढ़ेगी, फिर रेट हाइक होंगे वगैरह, लेकिन क्रूड इस समय 80 से भी नीचे आ गया, 77 के आसपास आ चुका है। उधर रसिया से हम लोग सस्ता क्रूड बाय कर रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें भारत के फेवर में फेवरेबल में होती हुई नजर आ रही हैं। बस एफआई यहाँ आ जाएं तो फिर क्या कहने साहब, फिर तो यहाँ पर सोने का सुहागा होगा। तो बजट रैली के लिए तैयार रहिए, गिरावट से डरिए नहीं, मंदी मंदी कुछ नहीं आने वाली अपने देश में। इसी के साथ नमस्कार।